नमस्कार, darsh news देख रहे हैं आप, मैं प्रीति दयाल आपके साथ। देखिए, लोकसभा चुनाव से पहले तमाम जो राजनीतिक सरगर्मियां हैं वो पूरी तरह से तेज हो गई है। जनसभाओं और रैलियों का दौर तो पूरी तरह से bihar में देखा जा सकता है। वही बात करें महागठबंधन की, तो महागठबंधन में आरजेडी के कोटे में 23 सीटें गई है, जिसके बाद मंगलवार की देर शाम ही यह खबर सामने आई कि लालू यादव की पार्टी यानी कि आरजेडी ने अपने 22 सीटों पर उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है। जी हां दर्शकों, जो लिस्ट है वो सामने आ गई थी। आरजेडी के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स से शेयर किया गया था, उम्मीदवारों के नाम का ऐलान किया गया था। साफ तौर पर जो 22 सीटें हैं उस पर उम्मीदवारों की घोषणा कर दी गई, लेकिन जो एक सीट है उस पर आरजेडी अब तक मंथन कर रही है और वो एक सीट siwan है। जी हाँ दर्शकों, मैं आपको बता दूं कि siwan को लेकर के अब तक लालू यादव मंथन कर रहे हैं कि आखिर वहां से उम्मीदवार किसे बनाया जाए। वहीं पिछले दिनों की गतिविधियों की ओर ध्यान दें तो आरजेडी की ओर से ऐसा माना जा रहा था कि पूर्व विधानसभा अध्यक्ष Awadh Bihari Choudhary को यहां से टिकट दिया जाएगा। आरजेडी Awadh Bihari Choudhary पर विश्वास जताकर उसे यहां, उन्हें यहां से लड़वाना चाहेगी। लेकिन दूसरी तरफ बात कर ले hina shahab, जी हां, दिवंगत बाहुबली नेता shahabuddin की पत्नी hina shahab की, तो उन्होंने कहीं ना कहीं ऐसा कहा जा रहा है कि लालू यादव और तेजस्वी यादव की टेंशन बढ़ा दी है। लगातार ऐसी खबरें सामने आ रही है कि कहीं ना कहीं आरजेडी अब भी hina shahab को मनाने में जुटी हुई है। जी हाँ दर्शकों, जैसे ही आरजेडी की ओर से siwan को छोड़ करके बाकी के 22 सीटों पर उम्मीदवारों की घोषणा कर दी, उसके बाद से यह खबर चर्चे में है कि आखिर siwan सीट ही क्यों बची है। साफ तौर पर ऐसा कहा जा रहा है कि hina shahab ने लालू यादव की टेंशन बढ़ा दी है और ऐसे में कहीं ना कहीं अभी भी hina shahab को मनाने की कोशिश की जा रही है। हालांकि दूसरी तरफ पिछले दिनों Awadh Bihari Choudhary को उनके क्षेत्र में भी लोगों से मिलते जुलते हुए देखा जा रहा था। ऐसे कयास लगाए जा रहे थे कि कहीं ना कहीं Awadh Bihari Choudhary को ही siwan से टिकट दिया जाएगा, लेकिन जब उम्मीदवारों के नाम की घोषणा हुई तो siwan से उनके टिकट को होल्ड पर कर दिया गया। वही बात कर ले hina shahab की, तो पिछले दिनों लगातार उनकी जो नाराजगी है वो खुलकर सामने आई थी। अगर याद करें तेजस्वी यादव की जनविश्वास रैली को, तो जब यह रैली siwan जिले में होने वाली थी तब आरजेडी के तमाम नेता और कार्यकर्ता मंच पर तेजस्वी यादव के साथ दिखे थे, लेकिन इस दौरान hina shahab तेजस्वी यादव के साथ नहीं दिखी थी, जिसके बाद से ये खबरें सामने आ रही थी कि कहीं ना कहीं hina shahab आरजेडी से नाराज है, लालू यादव से नाराज है। इसके बाद Hina Shahab ने निर्दलीय चुनाव लड़ने की भी घोषणा कर दी। साफ तौर पर Hina Shahab का कहना था कि siwan से या तो वो खुद चुनाव लड़ेंगी या फिर उनके बेटे ओसामा शहाब चुनाव लड़ेंगे। तो वहीं अब जब आरजेडी की ओर से 22 सीटों पर उम्मीदवारों की घोषणा कर दी गई है और siwan बस एक सीट रह गया है जहां पर अब तक मंथन जारी है, तो कहीं ना कहीं ऐसा कहा जा रहा है कि कहीं ना कहीं आरजेडी Hina Shahab को मनाने में जुटी हुई है और अब तक Awadh Bihari Choudhary का जो टिकट है वो होल्ड पर है। तो अब देखना होगा कि आखिर आरजेडी siwan से किसे अपना उम्मीदवार बनाती है, आखिर siwan पर किसे दांव खेलती है। तो फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्द सब्सक्राइब कर दें। इसके साथ ही अगर ये वीडियो Facebook के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें।